बापू, आपने देखा होगा, हम राम की बात करते हैं, राम सब बनना चाहते हैं, राम सबके आदर्श हैं, लेकिन आज की जो कथा है या कोई भी कथा होगी, आज की कथा, आज का समाज और आज का परिवार बिना लक्ष्मण के भी पूरा नहीं होगा, बिना हनुमान के भी पूरा नहीं होगा, बिना भरत के भी पूरा नहीं होगा। अब राम सब बनना चाहते हैं, लेकिन हनुमान, लक्ष्मण और भरत कोई नहीं बनना चाहता। क्या आप ये भी देखते हैं इस तरीके से कि एक वैक्यूम है अब हमारे समाज में, क्योंकि ये जो दूसरे पात्र थे जिन्होंने राम को राम बनाया वो मिसिंग है?
देखो, युवानों को यही करना चाहिए आज के हमारे देश को या तो समाज को यही करना है कि राम नाम लेकर के राम का काम निरंतर करना चाहिए। लक्ष्मण और हनुमान जी सतत काम करते हैं, लेकिन उसके पीछे राम नाम का बल है। तो हम क्या करते हैं कि कई लोग कहते हैं हम तो सेवा ही करते हैं, काम करते हैं, राम नाम में हमारी रुचि नहीं है, राम हुए हैं कि नहीं उस पर भी प्रश्न चिन्ह लगाते हैं, ये सब बातें आती हैं। लेकिन गांधी जी ने प्रार्थना जिंदगी में कभी छोड़ी नहीं, राम संकीर्तन छोड़ा नहीं, और इसके कारण कोई माने न माने, ये राम नाम की भूमिका से जो राम काम प्रकट हुआ था, इसके कारण हमें आज़ादी प्राप्त हुई। तो आज के समाज को राम नाम के साथ राम का काम करना ही चाहिए। मैं एक छोटी सी बात कह करके पूरा करूं कि हनुमान जी लंका में गए और विभीषण दोनों मिले, तो विभीषण ने कहा कि आज मुझे पक्का हो गया कि हनुमान जी आप मुझे मिले तो राम ने मारा ऊपर कृपा की, क्योंकि साधु मिलता है तो पता है कि प्रभु ने कृपा की तो मुझे संत आप मिले। तो हनुमान जी ने उसको डांटा कि तेरे जैसे आदमी पर राम कृपा कभी कर ही नहीं सकते। तो बोले महाराज आप मुझे दुख देने आए हैं कि सुख देने आए? मैं निरंतर राम नाम लेता हूं, देखो मेरी दीवार पर राम राम अंकित है, तुलसी का गमला लगाया हुआ है मैंने, हरि मंदिर है, तो मुझ पर कृपा नहीं? बोले कभी नहीं होगी। बोले क्यों? कि तू राम नाम लेता है, राम का काम नहीं करता। जिसका नाम लेता है उसकी धर्म पत्नी मेरी मां जानकी को तेरा भाई चुरा करके ले आया, और तू रावण की परिषद का एक महत्व का मंत्री है, और फिर तूने कभी आवाज नहीं उठाई, तू सहमत होता गया।
तो राम नाम ले और राम काम न करे, उस पर राम कृपा नहीं करे। उसी समय संकल्प किया कि मैं आज से राम का काम शुरू कर दूंगा, तब तो कृपा करेंगे। हनुमान जी ने कहा उसके बाद तो कभी भी नहीं करेंगे। बोले ये कैसी बात है? बोले तू राम नाम लेगा और राम काम करेगा तो राम कृपा नहीं करेगा, राम तुझे प्रेम करेगा, और कृपा से प्रेम का दर्जा बहुत होता है।